अब आज आप टूल बन गए हैं, मीडिया आप ही, मीडिया को आप ही मिले हैं इस्तेमाल करने के लिए। वीडियो आप जारी करेंगे और जिम्मेदार मीडिया है।
जी बिल्कुल,
त-, सर तन से जुदा के नारे आपकी दरगाह के गेट पर लगेंगे, जिम्मेदार मीडिया है।
जी बिल्कुल, जी। आपने वीडियो देखी? आपने वीडियो देखी?
आपके पिता कहेंगे हिंदुओं का बॉयकॉट करो, जिम्मेदार मीडिया है।
We condemn this, we condemn this.
आपके पिता कहेंगे कि ऐसा प्रदर्शन करेंगे हिंदुस्तान हिल जाएगा, जिम्मेदार मीडिया है।
Sir तन से जुदा वाला स्लोगन is absolutely anti Islamic.
हिंदू देवी देवताओं के ऊपर, गणेश भगवान के ऊपर, शंका और, अ, हनुमान जी के ऊपर, दश अवतार के ऊपर सवाल आदिल चिश्ती उठाएंगे, जिम्मेदार मीडिया है।
आप बोल रहे हैं या मैं बोल रहा हूँ?
मैं भी बोलूंगा, आप भी बोलिए,
नहीं, आप पहले बोल रहे हैं, then allow me to, you will, you will have a patient hearing then.
मेरी बात खत्म हो गई, बोलिए बोलिए बोलिए।
आपको सुनना पड़ेगा फिर अच्छे से, ठीक है। बस अब आपको कुछ पूछना है तो पूछें।
हम्म
देखें जी, आ, सर तन से गुस्ताख रसूल की एक ही सजा, सर तन से जुदा, is totally absolutely anti Islamic slogan. और इसको मैंने अपनी पूरी वीडियो में, जो मेरी पूरी दुनिया में वीडियो गई है, उस पर मैंने ओपनली कंडेम किया इस इंसिडेंट को, और किसी को प्लीज़ करने के लिए नहीं, सिर्फ अपने अल्लाह को प्लीज़ करने के लिए, उसके रसूल को प्लीज़ करने के लिए। मैंने कुरान और हदीस से प्रूफ दिए कि एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग हराम है, और जो कोई भी एक नॉन मुस्लिम को कत्ल करता है वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। ये हदीस है, जबकि जन्नत की खुशबू 40 साल के सफ़र से आ रही होगी। ये ऑथेंटिक हदीस है जो मैंने अपनी वीडियो में, और ऐसी बहुत बेशुमार हदीसें मैंने पेश की। तो मीडिया ने वो क्यों नहीं चलाई? मेरी, मेरे, मैंने Bhagavad Gita, Jewish Bible, Christian Bible से सिमिलरिटीज बता, बयान की, वो मीडिया ने क्यों नहीं चलाई? मेरे ट्विटर हैंडल्स क्यों नहीं देखे गए जहाँ मैं peace and prosperity among, uh, different communities की बात करता हूँ, वो क्यों नहीं चलाई? मेरे जितने भी non Muslim colleagues and friends हैं वो मुझे पर्सनली जानते हैं that I have always stand up for peace and communal harmony in the country, not because कि मुझे किसी को प्लीज करना है, बट because मेरा रिलीजन मुझे ये प्रीच करता है।
हम्म आपके रिलीजन क्या बताता है दूसरे धर्मों के बारे के, दूसरे धर्मों के खिलाफ बोलने के बारे में?
बोलूं बोलूं कुरान में सूरह अनाम में चैप्टर नंबर 6 वर्स 108 में अल्लाह साफ कहता है कि मुसलमानों को कोई हक नहीं पहुंचता कि वो उनके बारे में बुरा भला कहें जो लोग अल्लाह के सिवा दूसरी डाइटीज की वर्शिप करते हैं।
हम्म, हम्म, बोलिए।
इट एक्सप्लिसिटली अल्लाह क्लियरली कहता है कि हमारे तुम्हें कोई राइट नहीं पहुंचता और ना तुम किसी को मॉक करोगे, किसी रिलीजियस बिलीफ को या किसी रिलीजियस डाइटी को।
हम्म
मैंने आपको कुरान का हवाला दिया है, मैं सिर्फ सर सर बात नहीं कर रहा हूं ऊपर ही ऊपर से।
ठीक ठीक ठीक। तो फिर तो आपने अल्लाह को नाराज कर दिया, तो अब क्या दोज़ख में जाएंगे आप?
बिल्कुल नहीं किया, बिल्कुल नहीं किया, बिल्कुल नहीं किया। मेरा एक रिबटल था, मेरा एक इंटेलेक्चुअल रिस्पॉन्स था जो मैंने दिया।
आपने दूसरे धर्म का माहौल उड़ा दिया। मैं रिस्पॉन्स आपने, आपने दूसरे के धर्म पर सवाल खड़े किए ना।
आप उसको कॉन्टेक्स्ट में, आप उसे कॉन्टेक्स्ट में देखें, आप कॉन्टेक्स्ट से काट के, आप कॉन्टेक्स्ट से काट के देख, आप कॉन्टेक्स्ट से काट के देखोगे वीडियो तो आपको कभी भी वो समझ में नहीं आएगा कि, कि मैंने किस अंदाज में दिया है।
मैं क्या कॉन्टेक्स्ट देखूं, मैं दोबारा वो वीडियो आपके सामने चला दूंगा, आप दुनिया उस पर कॉन्टेक्स्ट ढूंढ ले। मैं क्या कॉन्टेक्स्ट ढूंढूं उसमें?
आप देखें ना वीडियो, आप वीडियो क्यों नहीं देख रहे हैं?
वीडियो की शुरुआत करते हैं होल सेल ऑफ गॉड्स, 333 करोड़ देवी देवता फेक फिगर देते हैं आप, हजार साल में कोई इनको राजी नहीं कर सकता।
जब इतनी वो वायरल हो रही है तो फिर तो लाजिम है आप मेरे से इंटरव्यू करना है तो पहले मेरे बारे में जान तो लें। सर आप मेरा इंटरव्यू करना है, आप मेरा इंटर, आप मेरा इंटरव्यू करना है तो आप पहले मेरे बारे में जान तो लें।
विष्णु के 10 अवतार, कुछ इंसान कुछ जानवर, कुछ आधे इंसान कुछ आधे जानवर।
साहब, आपको आपके बारे में जान क्या?
मेरे, ये मेरे अल्फाज नहीं है, चाहे तो वो किताब की कटिंग ला के दिखा सकता हूं मैं।
अरे भाई, आपने किताब की कटिंग कोट की है तो आप अब निकले शब्द आपके मुंह से हैं।
ये जो अल्फाज है आधे जानवर आधे इंसान, ये मेरे अल्फाज नहीं है,
आप आपने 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 ये शब्द इस्तेमाल किए हैं ना।
मेरे मुंह से निकले। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था, ये मैंने अपने घर पे बैठ के किताब लिखी है, ये मैंने अपने घर पे बैठ के किताब लिखी है।
हम्म
ये तो एक किताब है जिसे मैंने कोट किया है, मैं उसे ओन थोड़ी कर रहा हूँ।
हाँ, तो दुनिया में बहुत सारी ऐसी किताबें हैं जो कि जो कि दुनिया में बहुत सारी, एक सेकंड सर, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, अब मैं भी केवल रिबटल ही दे रहा हूं, मेरी बात को रिबटल के तौर पर ही लीजिएगा।
मेरी दूसरी वीडियोस देखें जहां मैंने सिमिलरिटीज की बात की है कि हिंदुइज्म, इस्लाम, क्रिश्चियनिटी में सिमिलरिटीज की बात होती है।
दुनिया में बहुत सारी किताबें इस्लाम के बारे में बहुत खराब बातें बताती हैं, गलत बातें बताती हैं। मैं वो कोट करना शुरू कर दूं या कोई और कोट करना शुरू कर दे तो आप सह लेंगे उस बात को? ये तो रिबटल हो रहा है। आज आज आदिल चिश्ती ने यह पूछ लिया था हनुमान जी के बारे में, तो मैं भी जरा ऐसा कुछ बोल देता हूं, तो वो भी रिबटल में माना जाएगा। वो कोई किताब कोट करके बोलेगा, क्या होगा उसका हाल?
आपने मेरी वीडियो देखी पूरी, तो आप कैसे सवाल उठा सकते हैं कि वो वीडियो में क्या है?
मेरे सवाल का जवाब दीजिए, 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 मेरे मेरा आ, मेरा।
आप चार लाइन तोड़ के उससे निकालना है। मैं आपके सवाल का जवाब दे रहा हूं, आप पहले मेरी वीडियो देखें फिर बात करें आप।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV न्यूज।